शुभोदय बच्चों, कैसे हो आप? आशा करती हूँ आप सब ठीक हैं। पिछले class में हम अपना पहला पाठ बरसते बादल के बारे में पढ़े थे। उसमें कवि परिचय पढ़े, कविता का सारांश जान चुके थे और इससे संबंधित प्रश्नोत्तर भी पढ़ चुके थे। अब हम चलेंगे उस पाठ के व्याकरण की ओर। व्याकरण में भाषा की बात। देखिए यहाँ पर बच्चों, पहले हमें दिया गया है पर्याय शब्द। पर्याय शब्द आपको पता है ना, पर्यायवाची शब्द हम लोग ऑलरेडी नौवीं कक्षा नाइन्थ class में भी पढ़ चुके थे। सेम मीनिंग वर्ड्स, जैसे आप तेलुगु में बोलेंगे पर्याय पदालु, तो आप जानेंगे पर्याय शब्द यानी पर्यायवाची शब्द, सेम मीनिंग वर्ड, समान अर्थ वाले शब्द। देखिए यहाँ पर दिया गया है तरु। तरु का अर्थ क्या है? पेड़, वृक्ष, वट, जटप, कुछ भी बोल सकते हैं आप। बेटा ऐसा बहुत सारे अर्थ हैं, आपको दो अर्थ, एक लिखने पर वो शब्दार्थ होगा, इसीलिए दो लिखना है, तभी वो पर्यायवाची शब्द बनेंगे। याद रखिए बच्चों, एक लिखने पर शब्दार्थ होगा, इसीलिए दो दो अर्थ लिखना है। यहाँ देखिए गगन, गगन पता है ना आपको, अंबर, आसमान, आकाश। घन, घन का अर्थ है मेघ और बादल। दूसरा देखिए अब वाक्य प्रयोग। वाक्य प्रयोग मान माने ओन सेंटेंस, अपने खुद के सेंटेंस बनाना उस शब्दों के साथ। देखिए यहाँ दिया गया है मेघ। मेघ कैसे होते हैं? काले होते हैं सुबह, सफ़ेद होते हैं जब बारिश होती है, काले बनते हैं, और जब सुबह है तो मेघ सफ़ेद दिखाई देती हैं। कहाँ दिखाई देती है वो भी? आसमान में मेघ। जैसे कुछ भी बना सकते हैं आप, मेघ आसमान में रहते हैं, मेघों से बारिश होते हैं, बारिश होने से पहले मेघ काले दिखाई देते हैं, कुछ भी। दूसरा देखिए तरु। तरुओं से हमें प्राणवायु मिलती है, प्राणवायु मीन्स ऑक्सीजन मिलते हैं, और तरु से पेड़ पौधे मिलते हैं, सॉरी तरु से फल फूल मिलते हैं, बहुत सारे औषधियाँ मिलती हैं। आप कुछ भी लिख सकते हैं उन सेंटेंस में। अभी देखिए शब्द का पद परिचय, which type of word it is. परि पद परिचय यानी अब देखो बादल शब्द है, आपको पता है ना, हम लोग भाषा की बात में शब्द भंडार या कुछ भी होने दो, उसमें संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, उन शब्दों की मेल से ही वाक्य बनते हैं, उन शब्दों का प्रयोग होता है। यहाँ देखिए एक वाक्य है बच्चों, उसमें क्या है, बादल है संज्ञा, बरसते हैं क्रिया।
तो इस प्रकार हमें बादल शब्द का पद परिचय देना है। देखिए पहले बादल जो है संज्ञा है। संज्ञा किसे कहते हैं बच्चों? नामों को बताने वाले शब्दों को। बादल भी, बादल बोल के उसको हम एक नाम लगाए थे, बादल भी एक नाम है। किस प्रकार की संज्ञा है ये? आपको याद है? जातिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा का अर्थ है प्रत्येक नाम जिसको हम लोग, जैसे आंध्र प्रदेश, जैसे तेलंगाना, उसको नाम है, प्रत्येक उसका नाम लगाया गया है, उसे हम कहेंगे व्यक्तिवाचक संज्ञा। यहाँ पर बादल बोले तो कौन सी भी प्रकार, अलग-अलग प्रकार के बादल होते हैं, कौन से भी बादल हो सकते हैं, इसीलिए वो जातिवाचक संज्ञा है। और बरसते हैं, कैसे पता चल रहा है वो हमें? पुल्लिंग। पुल्लिंग माने बरसते हैं। अगर वो स्त्रीलिंग होता तो क्या आएगा बच्चों क्रिया में? बरसती हैं। यहाँ पर दिया गया है बरसते हैं। याद है आपको? लड़का, लड़का एक वचन पढ़ता है, बहुवचन पढ़ते हैं। लड़की एक वचन पढ़ती है, बहुवचन में भी पढ़ती हैं। याद आ रहा कुछ भी? हाँ, तो बरसता है पुल्लिंग, बरसते हैं पुल्लिंग बहुवचन। तो ये शब्द जो है बादल पुल्लिंग है और किसमें है? बहुवचन में है। किस प्रकार हमें पता चल रहा है कि वो बहुवचन में है? क्योंकि एक वचन के लिए बरसता है, बहुवचन के लिए बरसते हैं। अब नीचे देखिए बच्चों, समास दिया गया है। समास तो आप तेलुगु में तो पढ़ चुके होंगे, अब यहाँ एक बार देख लेंगे। देखिए पेड़ पौधे, पेड़ और पौधे, बताइए बच्चों कौन सी समास है? हाँ, द्वंद्व समास। और का प्रयोग कर रहे हैं ना, इसीलिए वो द्वंद्व समास है। और अब और का प्रयोग कब कब करते हैं हम? दो शब्दों को जोड़ने के लिए, दो वाक्यों को जोड़ने के लिए और का प्रयोग करते हैं। जैसे संयुक्त वाक्य में रामू अच्छा लड़का है और वह अच्छा पढ़ता है, तो वाक्यों को जोड़ने के लिए कर रहे हैं और का प्रयोग, इसीलिए उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए पेड़ और पौधे, दो शब्दों को जोड़ने के लिए हम और का प्रयोग कर रहे हैं। आपको यहाँ समास का नाम नहीं पूछा, पर मुझे पता है आपको नाम पता है। क्या नाम है उसका? द्वंद्व समास। देखिए उसी प्रकार पशु पक्षी, क्या है उसका बच्चों? समास पशु और पक्षी।
अब देखिए शब्द संक्षेप। संक्षेप का अर्थ क्या है? जो बड़े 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 वाक्यों में दिए हैं उसे एक एक ही शब्द में बोलना, एक ही शब्द में बोलने को कहेंगे शब्द संक्षेप। अभी एक ही शब्द देने पर उसे विस्तार करके बोलने को कहेंगे शब्द विस्तार। ये है शब्द संक्षेप, यानी बड़ा वाक्य को छोटा एक ही शब्द में बोलने को कहेंगे शब्द संक्षेप। यहाँ देखिए मन को भाने वाला, भाने वाला का मर्द क्या, अर्थ क्या है? अच्छा लगना, मुझे अच्छा लगना, मन भावन। देखिए अब श्रावण का महीना, वर्षा ऋतु मुझे मन भावन, मेरे मन भावन करती हैं, यानी मुझे बहुत अच्छा लगता है, मेरे मन को सुख देती हैं। अब दूसरा देखिए मन को मोहने वाला, मोहना यानी जैसे उसके ऊपर हम फिदा हो जाना, उसके प्रति हमें प्यार होना, उतना अच्छा लगना। मन मोहक, देखिए फूल अच्छा रहे तो हम मन मोहक हो जाते हैं, उसे खरीदने पर मुग्ध हो जाते हैं, उसे कहेंगे मन मोहक। जैसे देखिए कोई भी व्यक्ति भगवान पर विश्वास रखने वालों को क्या कहेंगे? भगवान पे विश्वास रखने वाला आस्तिक, यानी इतना बड़ा वाक्य को एक ही शब्द में क्या बोले? आस्तिक। और बोलिए भगवान के ऊपर विश्वास ना रहे उसको क्या कहेंगे? नास्तिक। यानी आस्तिक वर्ड बोलने पर आपको समझ में आ जाएगा कि उसे भगवान पर विश्वास नहीं है। यानी बहुत बड़ा वाक्य बोलने से क्या है, उसे छोटे शब्दों में बोल सकते हैं, उसे ही हम शब्द संक्षेप कहेंगे। और इसी प्रकार बच्चों आप भी जो भी बताए हुए पर्यायवाची शब्द हैं और वाक्य प्रयोग है उससे संबंधित आप भी कुछ उदाहरण एग्जाम्पल्स प्रैक्टिस करिए, समास का भी प्रैक्टिस करिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और दिए हुए प्रश्नों के उत्तर लिखिए और उसे पढ़िए। धन्यवाद बच्चों।